कानपूर में साथ ब्लॉक खोको एसोशीशन के द्वारा आयोजिक प्रिसवारता की गई है बारता में बताया गया कि इस बार खोको प्रत्यों किता बड़े स्थर पर करवाई जा रही है जिसमें प्रदेश के कई जिले से खिलाड़ी आकर हिसा लेंगे उसको देखते हुए पहले से ही तयार्या कर ली गई है वही बैठक में शामिल मुलायम सिंग यादो कानपूर्दे हाथ बार एसोशीशन के द्वारा बताया गया कि सेवन ब्लॉक खोको एसोशीशन द्वारा दसवी बार आयोजिक किया जा रहा है यह आयोजन यशोदानगर बाइपास के पास वंदावन में सुनशित गया गया है जिसमें कई जिले से खिलाडी शामिल होंगे और सबी हारे बाजी की खिलाडियों को उनकी पतिवा की हिसाब से पुरुसकार दिया जाएगा यह पित्योगीता 26 मार्च और 27 मार्च को आयोजित होनी है हम लोग खोखो एशोशियेशन का जो प्रोगाम 26 तारीक को होने जा रहा है उसका संदेश देने के लिए आम जन्मारश में कि यहाँ पर बच्चे जो है वो 26 और 27 तारीक को दंदा बनलान में खोखो एशोशियेशन दोरा आयोजित खेल होने जा रहा है उसका संदेश देने हम लोग आ जाए कितने इसमें जो खिलाड़ी हैं भाग लेंगे और कितने दिन तक यह पति रुपते हैं दो दिन 26 तारीक शे 11 वजे से सुरू होगा और 27 को तीन वजे इसका समापन होगा जिसमें लगब एक हजार बच्चे तक भाग लेख सकते हैं कानपुर बार इस दुनिया के जो सबसे बड़ी बार है बंजी सिंग्यातो दोरा इसको जो है मुकतित होंगे और विश्चिस ट्रक्सित हमारे रज़त दीछेजी होंगे यह कानपुर के हाईवे के पास यह ब्रंदावनलान है जहां यह किद्वई नगर के अंतरगत आती है उशी हाईवे के पास में होने जा रहा है इसके पहले भी क्या कोई आउजन इस तरीके पर करवाया गया ब्रंदावनलान के चेर बैन स्री अजयर प्रताफ सिंग्याद और अड़ोकेट दौरा बिगत कई बरसों से सामाजिक कार किये जा रहे हैं जो दो सालों से ब्रेक था इसके पहले देश के कोने कोने से हर खेलेहां पर डक्टर भी आर के दौरा किये जा चुके हैं यह दो सा 50 अर्शान के लिए गाज़ खेलों में एक खोख़र है जिसको ब्रंदावनलान के चेर वेंन चीजियाजै प्रताफ सिंग्यादावनलान के चेर में तेम अपने बितार ब्रहं लेन अलुवड टेस्टेश्टवरा अजित किया रहा है जिसको च्पिस तारी को गयरा अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें सब्स्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें